नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप चौहान और आप देख रहे हैं KhabarHaat. बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, यूं तो हरियाणा चुनाव के बाद आप सब का, मुझे लगता है, और मेरा भी, बहुत सारे लोगों का इस सर्वे, एग्जिट पोल, इन सब से भरोसा उठ गया है, लेकिन यकीन मानिए कुछ सर्वेज अभी भी हैं जो भरोसेमंद हैं। उसमें से एक है CSDS Lokniti का सर्वे। ये वही सर्वे है जिसने हरियाणा चुनाव के बाद सर्वे में वो सारी गलतफहमी दूर कर दी जिसमें कहा गया कि जाट वोट तो कांग्रेस के साथ गया, बाकी सारा जो वोट BJP के साथ गया। उस सर्वे में CSDS ने तुरंत दिखा दिया था कि जाट वोट भी सिर्फ तिरपन प्रतिशत कांग्रेस के साथ गया था, बाकी बट गया था। तो इस तरह के बहुत सारे इश्यूज जो है उस सर्वे ने निकाले थे, सच्चाई निकल के आई थी। तो CSDS के जो प्री पोल सर्वे होते हैं, पोस्ट पोल सर्वे होते हैं, ये आंकड़े नहीं देते, ये इश्यूज पे बात करते हैं और ये मुद्दे क्या चल रहे हैं, किसकी हवा चल रही है, उस तरह के जिक्र करते हैं। तो CSDS Lokniti ने एक सर्वे Maharashtra में भी किया है। Maharashtra में हालांकि एक महीना है चुनाव के, एक मतलब चुनाव होने के लिए, उससे एक महीना पहले लोकनीति CSDS सर्वे ने आज की डेट में एक सर्वे किया है Maharashtra को लेकर। तो जो Maharashtra में सर्वे किए, यूँ बहुत सारे मुद्दों पे सर्वे किया, आज के हिंदू अखबार में ये छपे हैं। उस सर्वे में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसमें एक चीज़ साफ दिख रही है कि ये सर्वे BJP या महायुति का है उसकी नींदें उड़ाने वाला है और Mahavikas Aghadi के लिए राहत की सांस है। जो इश्यूज, जो मुद्दे, जो चीज़ें, जो पॉइंट इसमें उठाए गए हैं, इस वो सब पॉइंट पे Mahavikas Aghadi आगे दिख रही है। लेकिन लेकिन एक बहुत बड़ा लेकिन इसमें यह है कि बशर्ते है कि इन मुद्दों को Mahavikas Aghadi अपने चुनाव प्रचार के दौरान कैश भी पर कर पाए, वरना आगे तो कांग्रेस हरियाणा में भी थी लेकिन उन मुद्दों को कैश नहीं कर पाई, अपनी गलतियों से हार गई और BJP ने उन मुद्दों से सीखा और काम किया। तो अगर Mahavikas Aghadi Maharashtra में जो अभी मुद्दे चल रहे हैं, जो अभी हवा चल रही है, उसको बनाए रखने में कामयाब होती है, तो Maharashtra में Mahavikas Aghadi की सरकार बनने से कोई नहीं रोक सकता। BJP महायुति की वहां से विदाई तय है। अगर इस सर्वे की माने CSDS Lokniti सर्वे की, तो मैं कुछ पॉइंट आपको दिखाता हूं। देखिए, पहला चार्ट है जो CSDS Lokniti पे है कि कौन से मुद्दे ऐसे हैं जो Maharashtra में इस वक्त लोग चुनाव में कह रहे हैं कि बहुत भारी रहेंगे, चुनाव में सबसे बड़े मुद्दे बनके कौन से आएंगे, जिसमें सबसे पहला है चौबीस प्रतिशत है बेरोजगारी, ध्यान रखिएगा हरियाणा में भी था ये। दूसरे नंबर पे बाईस प्रतिशत है महंगाई, तीसरे नंबर पर है विकास ना होना नौ नंबर, चौथे नंबर पर है किसान और खेती, पांचवें नंबर पर है इंफ्रास्ट्रक्चर, छठे पे है महिला सुरक्षा, सातवें पे है रिजर्वेशन यानी आरक्षण, और फिर है गरीबी, भ्रष्टाचार और ग्यारहवें फिर अदर इश्यूज। तो सबसे बड़ा मुद्दा यहाँ भी फिर वही BJP के सामने खड़ा हो रहा है, वो है महंगाई और बेरोज़गारी। अब फिर मैं कहूँगा ये तभी कामयाब होंगे मुद्दे अगर Mahavikas Aghadi इनको कैश ऑन करने में कामयाब होता है, इस पर अपनी बात रखने में कामयाब होता है तो, वरना कहीं हरियाणा जैसा हाल ना हो जाए। अब दूसरा देखिए, इसमें अगर जातिवाद के हिसाब से देखा जाए तो इस सर्वे में आज की डेट में 48% मुस्लिम Mahavikas Aghadi के साथ हैं, 44% बुद्धिस्ट Mahavikas Aghadi के साथ है, 30% आदिवासी Mahavikas Aghadi के साथ है, 11% गरीब Mahavikas Aghadi के साथ है और 5% जो लोअर क्लास है वो भी Mahavikas Aghadi के साथ है। मिडिल क्लास में भी the middle class voters are more or less equally divided. Middle class जो वोट है, मिडिल क्लास जो कैटेगरी है वो तकरीबन तकरीबन बराबर बटी हुई है दोनों में। लेकिन अब आप देखिए अगर अपर कास्ट की बात करें तो अपर कास्ट में महायुति को जो है वो 45% लोग उनके साथ हैं, मराठाज में 18% उनके साथ है, ओबीसीज में 16% है, दलित में 7% महायुति के साथ है। तो यानी कि जो अपर कास्ट है वो महायुति को चाहता है, बाकी ज़्यादातर जो है वो Mahavikas Aghadi के साथ हैं इस सर्वे के मुताबिक। लेकिन फिर वही, अगर Mahavikas Aghadi इसको कैश इन कर पाता है, नहीं तो हरियाणा की तरह दलित और ओबीसी छिटक भी सकता है, ध्यान रखिएगा। फिर आइए कि which alliance would be better for Maharashtra for next five year. लोगों से पूछा गया कि अगले पाँच साल के लिए इन दोनों गठबंधनों में कौन Maharashtra के लिए बेहतर साबित हो सकता है, तो इस पर कौन ज़्यादा बेहतर काम करेगा। तो जब सबसे पहला मुद्दा उठाया गया बेरोज़गारी, तो अट्ठावन प्रतिशत लोगों का कहना है कि Mahavikas Aghadi बेरोज़गारी पे बेहतरीन से काम कर सकता है, इक्कीस प्रतिशत महायुति को देता है। इसी तरह से महंगाई पर भी 45 प्रतिशत लोग Mahavikas Aghadi को बेहतर समझते हैं और इकतालीस प्रतिशत महायुति को। development के लिए चवालीस प्रतिशत Mahavikas Aghadi, पैंतालीस प्रतिशत महायुति। वुमेन सेफ्टी पे, वुमेन सेफ्टी जो है वो BJP महायुति को ज़्यादा लोग भरोसा कर रहे हैं, छप्पन प्रतिशत उनको जाते हैं। आरक्षण के मुद्दे पर Mahavikas Aghadi पे लोग विश्वास करें कि वो आरक्षण पे काम करेंगे। गरीबी पर भी 45 प्रतिशत Mahavikas Aghadi के साथ है, 48 प्रतिशत महायुति के साथ है और करप्शन पे Mahavikas Aghadi के साथ सिर्फ 21 प्रतिशत है, अट्ठावन प्रतिशत महायुति के साथ है।
अब आइए concern after five years, during the last five year this, मतलब पिछले पाँच साल पे अगर पूछा गया तो लोगों से पूछा गया कि पिछले पाँच साल का अगर आप जो महा सरकार है Maharashtra की, इस पे क्या काम हुआ है, तो पूछा गया कि महंगाई चौहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा बढ़ी है, महंगाई चौहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा बढ़ी है, सात प्रतिशत ने कहा कम हुई। भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार पे भी कहा कि शिंदे सरकार में इक्यावन प्रतिशत लोगों ने कहा भ्रष्टाचार बढ़ा है। नए उद्योग आए हैं कि नहीं आए, इस पर सत्ताईस प्रतिशत लोगों ने ही कहा कि नए उद्योग आए हैं, तीस प्रतिशत ने कहा कुछ नया उद्योग नहीं आया। रोजगार के अवसर कितने बढ़े हैं, सिर्फ तेईस प्रतिशत ने कहा कि बढ़े हैं, इकतालीस प्रतिशत ने कहा कि नहीं बढ़े हैं। इसी तरह से महंगाई पर कि पिछले पाँच साल में कितनी महंगाई बढ़ी है, तो साठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि बहुत महंगाई बढ़ी है, साठ प्रतिशत लोगों ने कहा बहुत महंगाई बढ़ी है शिंदे राज में, और जो कीमतें हैं वो भी बहुत बढ़ी है, उनतीस प्रतिशत लोगों का ये कहना है। तो अब आप देखिए, अब आता ये सवाल आता है, सरकार तो बन जाए, मुख्यमंत्री के लिए सबसे पसंदीदा चेहरा कौन है मुख्यमंत्री के लिए? तो उद्धव ठाकरे लीड कर रहे हैं इसमें। उद्धव ठाकरे अट्ठाईस प्रतिशत लोगों की पसंद है मुख्यमंत्री चेहरे के लिए, अट्ठाईस प्रतिशत लोग मुख्यमंत्री के तौर पे उद्धव ठाकरे को चाहते हैं, बीस प्रतिशत एकनाथ शिंदे को। और बुरी खबर BJP के लिए यह है कि देवेंद्र फडणवीस को सिर्फ लो सोलह प्रतिशत मुख्यमंत्री के तौर पे पसंद, सोलह प्रतिशत लोगों की पसंद है सिर्फ, यानी एकनाथ शिंदे से भी कम। शरद पवार आठ, अजीत पवार तीन और अन्य ग्यारह प्रतिशत। यहाँ उद्धव ठाकरे क्लियरली औरों से आगे है। और अगर इनको उसमें देखा जाए रूरल और अर्बन में, कि मतलब शहरी और गांव के उसमें, तो रूरल में तेईस प्रतिशत एकनाथ शिंदे को पसंद करते हैं, अट्ठाईस प्रतिशत उद्धव ठाकरे को और तेरह प्रतिशत देवेंद्र फडणवीस को, जो गांव में रहते हैं। शहरों में रहने वाले भी अट्ठाईस प्रतिशत उद्धव के साथ है, इक्कीस प्रतिशत देवेंद्र फडणवीस के साथ है और सत्रह प्रतिशत एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री के तौर पे देखना चाहते हैं, पसंद है उनकी। तो उद्धव ठाकरे क्लियरली इसमें एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस से कहीं आगे हैं मुख्यमंत्री के तौर पर। तो ये सारे मुद्दे एक लोकनीति CSDS के सर्वे में आए हैं और एक इस तरह का क्लियर इंडिकेशन है कि Mahavikas Aghadi को एज है, लोगों की पहली पसंद Mahavikas Aghadi है। मुख्यमंत्री के तौर पे एकनाथ शिंदे से ज़्यादा उद्धव ठाकरे लोगों की पहली पसंद है। देवेंद्र फडणवीस तो तीसरे नंबर पर, जबकि कहा जा रहा है कि महायुति में इस बार अगर पावर में आती है तो BJP किसी भी हाल में एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री नहीं बनाना चाहती, अपना मुख्यमंत्री चाहती है। तो अगर ये सब चीज़ें फ़िलहाल Mahavikas Aghadi के साथ हैं तो ज़रूरत क्या है? ज़रूरत सिर्फ ये है कि इन सब चीज़ों को जो मोमेंटम बना हुआ है उसको कायम रखने का। हरियाणा से सबक लेकर ना तो आपस में फूट दिखनी चाहिए, ना एरोगेंस दिखनी चाहिए, ना अति आत्मविश्वास आना चाहिए। अगर इन तीन चीज़ों से Mahavikas Aghadi बचता है तो Mahavikas Aghadi को Maharashtra में सरकार बनाने से फिलहाल कोई रोकता हुआ नजर नहीं आ रहा। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि जल्द से जल्द सबसे पहले तो Mahavikas Aghadi अपनी सीट शेयरिंग का मामला सुलझाए, क्योंकि BJP ने Maharashtra हो चाहे झारखंड हो, एक चीज़ में तो आपसे लीड ले लिया, वो है कैंडिडेट अनाउंस करने में। दोनों जगह कैंडिडेट अनाउंस कर दिया और ये सर्वे का एक झलक आपको उनके कैंडिडेट अनाउंसमेंट में भी दिखती है। हरियाणा की तरह यहाँ पर BJP ने कोई रिस्क नहीं लिया, अपने कोई पुराने जो एमएलए है ज़्यादा टिकट नहीं काटी है। और दूसरी बात, रिश्तेदारों को, नेताओं के रिश्तेदारों को परिवारवाद को बढ़ावा देने से भी पीछे नहीं हटी है। हर नेता के, बड़े नेता के रिश्तेदार को टिकट दी है, परिवार में टिकट दी है, रिटेन किया है, एमएलए को ज़्यादा टिकटें नहीं काटी है। यानी कि BJP जानती है कि ये जो सर्वे है ग्राउंड रियलिटी के बहुत नज़दीक है, ये सर्वे काफ़ी कुछ बता रहा है। BJP की लिस्ट में भी वो डर चुकी है, डर से इस बार कदम ले रही है। हरियाणा की तरह कोई बोल्ड डिसीजन BJP ने Maharashtra को लेकर नहीं दिया। लेकिन इस सब के बीच में एक चीज़ हो गई है कि वो Mahavikas Aghadi से एक कदम आगे निकल गई है, उम्मीदवारों को ज़्यादा वक्त मिलता है। हरियाणा की तरह कहीं ऐसा नहीं कि लास्ट मोमेंट पे यहाँ टिकट अनाउंस हो और उसके बाद जो निर्दलीय खड़े हो जाएं उनको बैठ बिठाने का भी मौका ना मिले, समझाने का मौका ना मिले। ऐसा नहीं होना चाहिए। जल्द से जल्द Mahavikas Aghadi को अपना मोमेंटम बनाए रखना है तो ये सीट शेयरिंग का मामला सुलझाना होगा। मैं तो कहता हूं अगर कांग्रेस को थोड़ा झुकना भी पड़ता है तो झुक लीजिए। बड़ा जो पेड़ होता है वही झुकता है, छोटा पेड़ नहीं झुकता है। तो थोड़ी बहुत सीटें अगर छोड़नी पड़ रही है गठबंधन बचाए रखने के लिए तो कांग्रेस को छोड़ देनी चाहिए। मेरी ये पर्सनल राय है, बाकी पार्टी का उनका डिसीजन है, हो सकता है कुछ और कैलकुलेशन हो, तो ये बेहद ज़रूरी है।
कब तक लिस्ट बाहर आएगी?
कल हम पहली लिस्ट डिक्लेयर करेंगे, ऐसा हमारा प्लान है। कल हम मिल के तीनों लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस में लेने का हमारा प्लान है। तो कल हम मुंबई जाने के, आज रात को मुंबई जाएंगे। मुंबई में हम लोग नेताओं से बात करेंगे, हमारे साथी दलों से, और कल हम लोग एक साथ ये डिक्लेयर करेंगे, ऐसा हमारा प्लान है।
एक आरोप जो
बात ऐसी नहीं है, कांग्रेस की लेट लतीफी या और किसी के बात नहीं है। आज तक, आज शाम तक पूरा मामला खत्म हो जाएगा। कांग्रेस का हाईकमान दिल्ली में बैठता है, उनके निर्णय दिल्ली में होते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के नेता या हमारे यहाँ के शिंदे गुट के नेता, उनके भी बॉसेस दिल्ली में है। तो जिनकी हाईकमान दिल्ली में है उनको बार बार दिल्ली में जाना पड़ता है, उसमें अभी हम क्या बोल सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि कोई ज़्यादा मतभेद नहीं रहेंगे और हम लोग एक साथ बैठकर निर्णय करेंगे।
इस बीच सुना है Maharashtra में उद्धव ठाकरे भी एक बड़ी ज़बरदस्त उद्धव ठाकरे ने चाल चली है। उद्धव ठाकरे, सुना है, खबर है कि वो राज ठाकरे से मिल सकते हैं, राज ठाकरे से मिलने जाएंगे। यानी जो 15-16 साल से दोनों भाइयों के बीच में खटास है उसको कम करने की कोशिश की जा रही है। कहने वाले कह रहे हैं कि उद्धव ठाकरे इसलिए राज ठाकरे से मिल सकते हैं कि राज ठाकरे के बेटे पहली बार चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतरने वाले हैं।
तो हो सकता है उद्धव ठाकरे उनको ये एश्योरेंस दें कि उनके खिलाफ शिवसेना का कोई, उनकी पार्टी का, शिवसेना उद्धव ठाकरे का कोई कैंडिडेट नहीं उतरेगा, क्योंकि जब आदित्य ठाकरे ने चुनाव लड़ा था तो राज ठाकरे ने भी कोई उम्मीदवार नहीं दिया था उनके खिलाफ। कहा जाता है कि उद्धव ठाकरे इस चीज़ पे बात कर सकते हैं, लेकिन सब कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि पर्दे के पीछे कहानी कुछ और है। इतना कहने के लिए उद्धव ठाकरे को राज ठाकरे से मिलने जाने की ज़रूरत नहीं है, इतनी बात तो फ़ोन पे भी हो जाती है, लेकिन कहानी कुछ और है और पर्दे के पीछे क्या कहानी है आप जानते हैं। दोनों भाइयों के बीच में अगर कुछ बात बनती है तो इसका सबसे बड़ा खामियाजा तो शिंदे और BJP को ही होगा, क्योंकि उन्हीं लोगों को लगता है कि जितना भी वोट राज ठाकरे की पार्टी काटेगी सब उद्धव ठाकरे का काटेगी। लेकिन अगर दोनों भाइयों में कुछ बात बन जाती है तो उनके लिए एक बहुत बड़ा झटका है। तो एक सुना है उद्धव ठाकरे ने एक बड़ी ज़बरदस्त तरीके से ये चाल चलने की सोची है। अब इसमें कामयाब होते हैं तो फिर उद्धव ठाकरे कामयाब होते हैं, उद्धव ठाकरे कामयाब होते हैं तो मतलब Mahavikas Aghadi गठबंधन कामयाब होता है। और जैसे मैंने अभी सर्वे में बताया, वैसे भी उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री के तौर पर लोगों की पहली पसंद है Maharashtra में। तो ज़्यादा बेहतर होगा उद्धव ठाकरे के लिए भी कि सबको साथ लेके चलें, तभी वो मुख्यमंत्री की कुर्सी की तरफ बढ़ सकते हैं। जैसा मैंने कहा कि कांग्रेस को थोड़ा झुकना चाहिए, बड़ी पार्टी है, लेकिन मैं कहूँगा अगर कांग्रेस ने उद्धव ठाकरे को आश्वासन दे दिया है कि मुख्यमंत्री आप ही होंगे, तो फिर उद्धव ठाकरे को भी थोड़ा अपने पे जो है झुकने के लिए तैयार रहना चाहिए कि जब आपको कह दिया गया है कि आपकी सीटें अगर हमसे कम भी आई तो भी मुख्यमंत्री आप ही होंगे, तो इससे इससे बड़ा आश्वासन कोई सहयोगी आपको क्या दे सकता है। जब आपका सहयोगी आपको इतना बड़ा आश्वासन दे रहा है तो थोड़ा आप भी बड़ा दिल दिखाइए, थोड़ी सीटें छोड़ दीजिए और चुनाव लड़िए, चुनाव लड़िए और जीतिए, सरकार चलाइए। यही तो आप चाहते थे ना, यही तो आप शिंदे गुट को जवाब देना चाहते थे, यही तो BJP को जवाब देना चाहते हैं। तो जब कुछ पाना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ खोना तो पड़ता ही है ना। तो ताली एक हाथ से नहीं बजती, दोनों हाथ से बजती है, दोनों पार्टियों को सोचना पड़ेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।